सो, JAI HIND दोस्तों, चलिए आज इस वीडियो में बताना चाहूँगा कि वो हैबिट्स जिनकी आपको अवॉइड करनी है, ठीक है, avoid this habits to become a topper. Topper अगर होना है तो इन हैबिट्स को आप क्या करना है, नहीं करना है, खत्म करना है। ये कौन-कौन सी हैबिट्स है जो कि आपको रोक रही हैं? सबसे पहला है poor study habit to avoid, जिसमें सबसे पहला आता है not having a study space. जी हाँ, अगर आप पढ़ाई कर रहे हैं और आपके पास में प्रॉपर स्पेस नहीं है तो प्लीज़ आप स्पेस बनाइए। स्पेस का मतलब जहाँ भी आप पढ़ रहे हैं ऐसी जगह पे पढ़िए जहाँ पे आप अपने पढ़ाई पे कंसंट्रेट कर पाए, किसी भी तरह का डिस्ट्रैक्शन ना हो, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। क्योंकि होता क्या चीज़ है कि ऐसी जगह जहाँ पे डिस्ट्रैक्शन हो वो क्या करता है, आपके पढ़ाई के मोमेंटम को ब्रेक करता है, जिसके वजह से आप डिस्ट्रैक्ट होते हैं और चीज़ें आपको समझ में नहीं आती है। तो ये है आपका फोर्थ जो है, मतलब कि मैं रैंकिंग वाइज कर रहा हूँ, 1 2 3 5 4 3 2 1। तो सबसे पहला है बीइंग डिसऑर्गेनाइज। जी हाँ, पता नहीं मेरी कॉपी कहाँ पे है, बुक कहाँ पे है, बैग्स में क्या रखा है, कुछ नहीं पता, जो भी चीज़ है मिल गई बाद में वहीं पे छोड़ दिया। ना जी, ऐसा नहीं करना है, ठीक है। और क्या करना है कि जो भी आपकी इंपॉर्टेंट एग्जाम डेट्स है, आपकी असाइनमेंट्स है, डेडलाइंस है, स्टडी शेड्यूल्स है, हर एक चीज़ को आप नोट कीजिए। एक पिन बोर्ड लाइए घर में, वहां पे लगाइए कि एटलीस्ट तो आपके दिमाग में हो कि इस दिन मुझे ये है, कि एटलीस्ट जैसे जैसे दिन अप्रोच करे तो आप उस प्रेशर को फील कर पाओ। तो बीइंग डिसऑर्गेनाइज जो है ये भी एक हैबिट है जो कि आपको रोक रही है। फिर आता है स्किपिंग क्लासेस। जी हाँ, क्लासेस मिस करना, बहुत क्लासेस मिस करते हैं, हम दबा के क्लासेस मिस करते हैं। लगता है कि यार ये इंपॉर्टेंट नहीं, आज मौसम अच्छा है, आज मौसम खराब है, चलो जी तबीयत खराब है, तबीयत अच्छी, क्लासेस मिस करना, कोई ना कोई बहाना। तो ये जो चीज़ है अगर इस तरह को अगर आप करोगे बड़ी प्रॉब्लम में आएगी, ध्यान देना, ठीक है। क्योंकि अगर आप क्लासेस मिस करते हो तो आप बहुत सारा टाइम करते हो नोट्स बनाने में, और नोट्स अगर आप बनाने में अगर मिस करते हो तो ऑब्वियस है वहां पे आपके दोस्त आपसे एक कदम आगे चल चुके होते हैं, तो बड़ा मुश्किल होता है उनको पीछे करना। फिर आता है यस, पढ़ने के टाइम पे सोशल मीडिया का इंटरेक्शन। जी हाँ, क्या किया, नेटफ्लिक्स, फेसबुक, ठीक है, Instagram, मतलब कि ओटीटी प्लेटफॉर्म से लेके आपके सोशल मीडिया जो साइट्स हैं या फिर एप्लीकेशंस हैं, ये भी आपको बहुत डिस्ट्रैक्ट करती हैं। और कब इसमें आपका जो टाइम है वो समझ में नहीं आता, क्योंकि इस तरह की जो चीज़ें हैं ये आपको फोमो आपके अंदर में डेवलप कर देती है। फोमो का मतलब फियर ऑफ मिसिंग आउट, अरे कहीं मैं कुछ मिस तो नहीं किया, अरे मेरे दोस्त कहीं गए थे मुझे पता, तो मैं अपडेटेड हूँ या नहीं। तो ये फोमो जो है ये बड़ी दिक्कत दे देती है। इस तरह की हैबिट जब आपके अंदर में आए तो बड़ी दिक्कत हो जाती है। इसलिए क्या कीजिए, करना क्या है, या ऐप को उड़ा दीजिए या फिर नोटिफिकेशन को बंद कर दीजिए, सबसे बढ़िया है।
और उसके बाद में जो हैबिट है, जो सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम लाती है आपके अंदर में, वो आती है प्रोकास्टिनेशन। प्रोकास्टिनेशन का मतलब क्या होता है? चीज़ों को टालते रहना है, इस तरह से टालना कि भाई कब कौन सा टाइम आ जाए पता भी नहीं चला है। तो प्लीज़ डोंट प्रोकास्टिनेट। अगर ये हैबिट है आपके अंदर में तो आज ही दूर कीजिए, क्योंकि आपको बड़े प्रॉब्लम में डाल सकती है ये। ठीक है जी। तो Unacademy का जो ऑफर था बताना चाहूँगा, जो ट्वेंटी एट्थ को 28 जनवरी को ख़त्म हो रहा था, जिसमें ऑफर जो है था वो 20% डिस्काउंट था एनडीए सब्सक्रिप्शन पे। तो आपके लिए खुशखबरी ये है कि जो सब्सक्रिप्शन जो है, जो ऑफर जो है, ये आपका एक्सटेंड हो गया है। ये है थर्टी फर्स्ट जनवरी तक, मतलब थर्टी फर्स्ट जनवरी 11:59 पीएम तक ये जो ऑफर है ये वैलिड है। तो बताना चाहूँगा बच्चों, अभी तक अगर आपने डिसाइड नहीं किया तो आज ही आप Unacademy सब्सक्राइब कीजिए। रेफरल कोड यूज करना है एल डब्ल्यू एस टेन। ये रेफरल कोड यूज करेंगे तो सब्सक्रिप्शन पे आपको 20% डिस्काउंट मिलेगा। कितना परसेंट? 20% डिस्काउंट मिलेगा, ध्यान दीजिएगा। जी हाँ, जो पहले ऑफर था। और इसलिए बता, यस 20% ऑफ। और बताना चाहूँगा आपको करना क्या चीज़ है, जैसे आप ये ऑफर लेंगे, Unacademy सब्सक्रिप्शन लेंगे, तो ये जो बैच कोर्स है प्रतिज्ञा, जिसमें कि सुमित सर एल डब्ल्यू एस की पूरी टीम है, इसके द्वारा आपकी तैयारी होगी, तो इस बैच में आपको एनरोल होना है। ठीक है बच्चों, तो मैं उम्मीद करूंगा आप फटाफट एनडीए के इस बैच को प्रतिज्ञा में एनरोल होंगे। Unacademy सब्सक्राइब नहीं है तो आज ही सब्सक्राइब करेंगे रेफरल कोड एल डब्ल्यू एस टेन लगा के, और अपना जो ड्रीम है एनडीए का, उस ड्रीम को पूरा करने में एक कदम आगे बढ़ाएंगे। JAI HIND!